गुड मॉर्निंग मित्रों, मैं गोपाल सिंह कुशवाहा, Digital Vartmaan में एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं आज बात करने वाला हूँ कि आप टारगेट को कैसे होल्ड कर सकते हैं। साथ ही ये भी बात करने वाला हूँ कि आपको जब साथ ही बात करने वाला हूँ कि आप जब बाई करते हैं तो उस समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, या सेल करते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और आपको टारगेट को कितने समय तक होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा, जब भी हम किसी स्टॉक को बाय या सेल करते हैं तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि जो मैंने आपको स्टॉक दिया है उस स्टॉक को जो मैंने ब्रेक पॉइंट दिए हैं कि अगर मेरा ब्रेक पॉइंट सेलिंग साइड का मान के चलते हैं कि एग्जांपल समझाता हूँ, सपोज करके नहीं चलते हैं। जैसे मैंने कोफोर्ज दिया आपको, अभी सात जनवरी को मैंने कोफोर्ज दिया था, ये कोफोर्ज है आपके सामने। मैंने बोला था कि सेल साइट है इसका पाँच हज़ार नौ सौ दस रुपये, अगर पाँच हज़ार नौ सौ दस को अगर ब्रेक करता है तो आपको सेल साइड जाना है, अन्यथा आपको सेल साइड नहीं जाना है। और साथ ही मैंने इसका बाई साइड दिया था, बाई साइड मैंने दिया था लगभग बाई साइड दिया था मैंने उनसाठ अड़तालीस। अगर उनसाठ अड़तालीस को ब्रेक करता है, पाँच हज़ार नौ सौ अड़तालीस को ब्रेक करता है तो आपको बाई साइड जाना है। पर हमारा जो टीगर था, जो हम इस स्टॉक पे काम करने वाले थे, हमारा टीगर सेल साइड पे आया, हमको पाँच हज़ार नौ सौ दस के नीचे सेल करना था। ठीक है, आपने पाँच हज़ार नौ सौ दस के नीचे अगर सेल किया है तो आपको सारे टारगेट लगभग अचीव हुए होंगे, सारे टारगेट लगभग अचीव हुए होंगे। आ, जैसे इसके बाद में होता क्या है, आपने सेल कर दिया, ये आपका सेल का स्ट्रेटेजी हो गया कि मैंने भाई बताया है कि आपको पाँच हज़ार नौ सौ दस के पहले कोई सेल नहीं, सेल पोजीशन नहीं बनाना है। सेल पोजीशन तभी बनाना है तब आपका ट्रिगर पाँच हज़ार नौ सौ दस के पास में आ जाता है आपका स्टॉक का प्राइस। उसके बाद में पाँच हज़ार नौ सौ दस को ब्रेक करता है, फिर आपको यहाँ पर आपका पोजीशन बनाना है। जब आप पोजीशन बना लेते हैं उसके बाद सबसे पहले आपको एक काम करना रहता है कि आपको आपका स्टॉप लॉस ऐड करना रहता है, आपका स्टॉप लॉस ऐड करना होता है। तो स्टॉप लॉस को ऐड करने का सबसे बढ़िया तरीका है, जब आपका ट्रिगर प्राइस आ जाता है उसके बाद आप स्टॉप लॉस अगर ऐड करते हैं तो मेरे जो दो टारगेट हैं, कोई से भी दो टारगेट, फर्स्ट सेकंड ले लो, सेकंड थर्ड ले लो, थर्ड फोर्थ ले लो, तो मैं फर्स्ट और सेकंड लेता हूँ, तो लगभग इनके बीच का डिफरेंस बीस पॉइंट है।
इनके बीच में जो डिफरेंस है वो 20 पॉइंट है, तो आपका स्टॉप लॉस बनता है 20 पॉइंट का। सीधा सा बात है कि आपको अगर स्टॉप लॉस आपका ऐड करना है तो मेरे दो टारगेट के बीच का डिफरेंस ऐड करना है। आपका स्टॉप लॉस हो गया 20 पॉइंट का, आपको ये 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके चलना है। अब जैसे ही आपने सेल कर दिया, सबसे पहले आपका स्टॉप लॉस ऐड करना है आपको पाँच हज़ार आठ सौ नब्बे के लगभग, सॉरी पाँच हज़ार नौ सौ तीस के लगभग आपका स्टॉप लॉस ऐड होगा। यहाँ पे आपको आपका स्टॉप लॉस ऐड करना है। उसके बाद आपको आपके टारगेट का वेट करना है। टारगेट का वेट इस तरीके से करना है, पहले जैसे हम वेट कर रहे हैं कि हमारा टारगेट चल रहा है, हमारा स्टॉक हमारे डायरेक्शन में मूव हो रहा है। हमारे डायरेक्शन मूव होने से मतलब ये है कि हमने सेल किया है तो मार्केट जो स्टॉक है हमारा कोफोर्ज है वो और गिर रहा है, ठीक है। अब गिरते गिरते उसने पहला टारगेट हमारा हिट किया। पहला टारगेट जब हिट कर दिया है तो हम अगर यहाँ से ही एग्जिट होना चाह रहे हैं तो ठीक है, यहाँ पे इस पोजीशन पे हम हमारा पोजीशन को स्क्योर ऑफ कर देंगे। स्क्योर ऑफ होने के बाद जैसे ही स्क्योर ऑफ हो जाएगी हमारी पोजीशन तो हम इससे एग्जिट ही हो जाएंगे, पूरा हमारा बाई बाय हो गया है, ठीक है। अगर हमको आगे के कुछ और स्टॉक टारगेट का स्टॉक के जो टारगेट है उनका वेट करना है तो हमको करना क्या है, हमारा पहला टारगेट जब जैसे ही अचीव होता है, फर्स्ट टारगेट हमारा पाँच हज़ार आठ सौ इक्यानवे का है, ये जैसे ही अचीव होता है तो हमको हमारा स्टॉप लॉस जो पाँच हज़ार नौ सौ तीस पे लगा है उस स्टॉप लॉस को हम ले आएंगे पाँच हज़ार नौ सौ दस पर। पाँच हज़ार नौ सौ दस पे हम हमारा स्टॉप लॉस ले आएंगे। इस कंडीशन में होगा क्या कि हमको नो प्रॉफिट नो लॉस की कंडीशन में आ जाएंगे। अगर मार्केट यहाँ से रिटर्न होता है, हमारे डायरेक्शन से अपोजिट डायरेक्शन में जाने लगता है मार्केट, तो उस समय हम उस समय हम हमारी कॉस्ट पे एग्जिट हो जाएंगे, ठीक है। ये है टारगेट लेने का मैं जो मेरा तरीका है, मैं जैसे टारगेट लेता हूँ वैसा मैं उस तरीके को आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब आपने जब आपका स्टॉप लॉस पाँच हज़ार नौ सौ दस पे लगा लिया और आप वेट कर रहे हो सेकंड टारगेट का, पहला टारगेट हिट हुआ तो आपने आपका स्टॉप लॉस आपकी कॉस्ट प्राइस पे ले आए, है ना। अब अब बात आती है आपका सेकंड टारगेट की। जैसे ही आपका सेकंड टारगेट आपको मिलता है, आपको कुछ नहीं करना है, बिल्कुल वेट करना है। या अगर आप दूसरे टारगेट पर आपकी पोजीशन को स्क्योर ऑफ करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, या फिर आप अगर।